हेलो एवरीवन, स्टूडेंट्स, आप जानते हैं बिजनेस स्टडीज हो, अकाउंटेंसी हो, इकोनॉमिक्स हो या बिजनेसेस हो, एक टर्म बहुत यूज होती है और उस टर्म का इसीलिए कॉमर्स स्टूडेंट्स ही नहीं अदर स्टूडेंट्स के लिए भी मीनिंग जानना बहुत जरूरी है। And the term is bank overdraft. Normally जो कॉमर्स स्टूडेंट्स हैं कैश बुक के टाइम ये टर्म सुनते हैं, ये Bank Overdraft है क्या। अब Bank Overdraft का पूरा मीनिंग और कॉन्सेप्ट चलिए इस वीडियो में हम अच्छे से डिस्कस करेंगे। वीडियो स्किप ना करें दोस्तों, बड़े ध्यान से सुने। एक बार सुनेंगे हमेशा के लिए याद होना लाजमी है, श्योर है ये मेरी बात। अब Bank Overdraft क्या है, देखिए पहली बात तो इस टर्म को देखिए, Bank Overdraft यानी ये बैंक से रिलेटेड है। यानी जब भी हमारा बैंक में अकाउंट होता है तो Bank Overdraft term use होनी शुरू हो जाती है। अब ये ओवरड्राफ्ट का मीनिंग समझते हैं और फिर क्या ये इंडिविजुअल्स के लिए अप्लाई होता है, क्या ये बिजनेसेस के अप्लाई, बिजनेसेस के लिए अप्लाई होता है और कब होता है, इसका यूज क्या है, इसको देखते हैं दोस्तों। देखिए ये जो ओवरड्राफ्ट टर्म है ये दो टर्म से बनी है, ओवर एंड ड्राफ्ट यानी ड्रॉ। अब आप जानते हैं दोस्तों, ओवर का मतलब है एक्सेस, फालतू, और ड्राफ्ट यानी ड्रॉ, ड्रॉ का मतलब है निकालना। यानी मैंने आपको बताया हम बैंक अकाउंट की बात कर रहे हैं, बैंक में जो आप अकाउंट मेंटेन करते हैं उसमें अगर आप अपने अकाउंट में से एक्स्ट्रा अमाउंट विदड्रॉ कर लें, ड्रॉ कर लें, निकाल लें, तो that is termed as overdraft. लेकिन ये एक्स्ट्रा अमाउंट कौन निकाल सकता है, कैसे निकाल सकता है, कब निकाल सकता है, समझिए। नॉर्मली बैंक में देखिए सेविंग अकाउंट होता है इंडिविजुअल्स का, जो सैलरीड पर्सन हो या नॉन सैलरीड यानी मेहनत मजदूरी करते हैं, छोटा मोटा बिजनेस करते हैं, उनका सेविंग अकाउंट होता है दोस्तों। समझिए इस बात को, यानी बैंक में जो अकाउंट होता है एक होता है saving account. Normally saving account वालों को यह फैसिलिटी नहीं मिलती कि वो अपने अकाउंट में से फालतू पैसा निकाल लें। इनफैक्ट सेविंग अकाउंट वालों को तो एक मिनिमम बैलेंस मेंटेन करना पड़ता है। जैसे आप जानते हैं अगर नेशनलाइज्ड बैंक्स जितने भी हैं, पंजाब नेशनल बैंक है, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया और दूसरे बैंक्स हैं, केनरा बैंक वगैरह है, इनमें अगर आपका अकाउंट है तो किसी में हजार रुपए, किसी में डेढ़ हजार रुपए मिनिमम बैलेंस रखना पड़ता है, नहीं तो पेनल्टी और चार्जेस लगते हैं। और जो दूसरे प्राइवेट बैंक हैं जैसे आपका आईसीआईसीआई हो गया, एचडीएफसी बैंक हो गया, एक्सिस बैंक हो गया और दूसरे बैंक्स भी हैं, इनमें लगभग 5000 मिनिमम बैलेंस आपको अपने अकाउंट में रखना पड़ता है, 5000।
यानी आप जमा तो कितना भी करा सकते हैं, लेकिन जब निकलवाना पड़ता है, पैसा निकालते हैं, तो हमें ध्यान रखना पड़ता है कि बैलेंस अकाउंट में मिनिमम फाइव थाउजेंड रहे और माइनस में तो हम निकाल ही नहीं सकते। मान लो एक्सिस बैंक में मेरे पाँच हजार रुपये हैं या आपके फाइव थाउजेंड रुपीज हैं, सिर्फ पाँच हजार रुपये बैलेंस है, तो आप मैक्सिमम पाँच हजार ही निकाल सकते हो। पाँच हजार एक रुपया भी विदड्रॉ नहीं कर सकते, वो ट्रांजैक्शन कैंसिल हो जाएगी। इसका मतलब ये हुआ, जो इंडिविजुअल्स, सैलरीड पर्सन और दूसरे लोग बैंक में सेविंग अकाउंट मेंटेन करते हैं, उनको ये Overdraft की फैसिलिटी नहीं मिलती। यानी वो अपने अकाउंट में से उतना पैसा ही निकाल सकते हैं जितना उनका अकाउंट में बैलेंस है, पैसा पड़ा है। अब बात करते हैं बिजनेसेस की। बिजनेस छोटा हो या बड़ा, उसकी फाइनेंशियल स्टेटस, उसकी बैलेंस शीट, उसकी फाइनेंशियल पोजीशन के अकॉर्डिंगली उसको एक फैसिलिटी मिलती है Overdraft की। और उससे पहले मैं बता दूं, जितने भी हमारे बिजनेसेस होते हैं, देखिए दोस्तों, उनका बिजनेस, उनका कौन सा अकाउंट होता है? करंट अकाउंट। वो करंट अकाउंट नॉर्मली मेंटेन करते हैं बैंक्स में, और करंट अकाउंट के साथ उनको एक फैसिलिटी मिलती है, उनको एक फैसिलिटी मिलती है, और वो फैसिलिटी होती है फैसिलिटी ऑफ Overdraft, और उसकी एक लिमिट भी होती है। कई बार जो बिजनेसमैन होंगे ना, याद देखिए दोस्तों, वो Overdraft वर्ड यूज नहीं करते, वो लिमिट वर्ड यूज करते हैं। यानी आपके बिजनेस के साइज, उसके profit, financial position, balance sheet, assets, liability कितनी है, उसके अकॉर्डिंगली बैंक आपको एक फैसिलिटी देता है Overdraft की, कि आपके अकाउंट में जो बैलेंस है उससे जरूरत पड़ने पर कितना ज्यादा पैसा आप निकाल सकते हैं। मैं आपको एग्जाम्पल के तौर पर बता रहा हूं। मान लो स्टूडेंट्स, आपको आपके बिजनेस में लिमिट मिली हुई है रुपीज फिफ्टीन लाख की। समझें इस बात को, मैं एग्जाम्पल ले रहा हूं। आपको मान लो पंद्रह लाख रुपए की लिमिट मिली हुई है। अब समझना, और आपका बैलेंस है, देखिए दोस्तों, बैंक में मान लो आपका बैलेंस है दो लाख रुपए, आपके बिजनेस के अकाउंट में कितना बैलेंस है आपका दो लाख रुपए, और आपने किसी को दस लाख रुपए की पेमेंट करनी पड़ गई, तो क्या करेंगे? उससे पहले समझिए, बैंक में आपका बैलेंस है दो लाख, आप अधिकतम मैक्सिमम अपने जो सप्लायर्स हैं, क्रेडिटर्स हैं, जिनके भी आपने पैसे देने हैं, उनको कितने पैसे दे सकते हो? मैक्सिमम टू लाख बैलेंस है, पंद्रह लाख हम एक्स्ट्रा निकाल सकते हैं, यानी उनको हम सत्रह लाख रुपए तक पेमेंट कर सकते हैं। अगर एक टाइम में हमने किसी को सत्रह लाख रुपए देने हो, यानी समझिए सेविंग अकाउंट में ये फैसिलिटी नहीं है, ये फैसिलिटी है करंट अकाउंट के साथ। जब आपने मान लो लिमिट ले रखी है पंद्रह लाख की और आपके अकाउंट में बैलेंस है कितना, दो लाख रुपए, और आपने किसी को सत्रह लाख देने हैं, तो आप सत्रह लाख का चेक इशू कर सकते हो, यानी सिंपल भाषा में सत्रह लाख रुपए का चेक काट के दे सकते हो। जब आपने सत्रह लाख का चेक दे दिया तो आपका Overdraft कितना हो जाएगा, पंद्रह लाख रुपए। और Overdraft का मतलब होता है negative balance, minus balance in bank, और ये एक लाइबिलिटी है, यानी एक तरह से बैंक से आपने शॉर्ट टर्म लोन ले लिया। जैसे ही आपके पास पैसे आएंगे बैंक में जमा हो जाएंगे, ये Overdraft कम होता जाएगा और एक टाइम ऐसा भी आएगा वो खत्म हो जाएगा। अब मैं एग्जांपल ले रहा हूं, आपके अकाउंट में बैलेंस थे दो लाख रुपए और आपने पेमेंट कितनी कर दी, देखिए दोस्तों, पेमेंट बाय चेक, आपने पेमेंट कर दी दस लाख रुपए की। समझिए आपने दस लाख का चेक दे दिया किसी को, तो Overdraft कितना हुआ दोस्तों, समझें इस बात को। Overdraft यानी चेक देने से पहले हमारा बैंक में पॉजिटिव बैलेंस था दो लाख रुपए। जब हमने किसी को दस लाख रुपए चेक से पेमेंट कर दी, हमारे दो लाख रुपए तो वो यूज हो गए, आठ लाख बैंक ने अपनी तरफ से दे दिए एज शॉर्ट टर्म लोन, क्योंकि हमारा बैंक के साथ ऑलरेडी एग्रीमेंट हुआ पड़ा है, हमारी लिमिट है पंद्रह लाख की, जो Overdraft की लिमिट है। तो इस केस में हमारा Overdraft हो जाएगा एट लाख रुपीस का। देखिए ये है Overdraft, Bank Overdraft, कि बैंक से हम जितना पैसा हमारे अकाउंट में है उससे ज्यादा एक लिमिट तक ड्रॉ कर सकते हैं, विदड्रॉ कर सकते हैं, निकाल सकते हैं, और जितना ज्यादा हम निकालेंगे वो होगा हमारा Overdraft होगा, और ये एक लाइबिलिटी है बिजनेस की। अब समझ लो, मान लो अब हमें किसी बंदे से एक चेक मिल गया, कितने का चेक मिला, मान लो बीस लाख का चेक मिल गया, हमने वो चेक बैंक में जमा कराया, तो हमारे आठ लाख तो ये कैंसिल हो जाएंगे और बैंक में हमारे जमा कितने हो जाएंगे, बारह लाख। मैं एग्जांपल को आगे बढ़ा रहा हूं। अब एक तरह से समझिए ये हमारा माइनस बैलेंस है बैंक में, कितना, आठ लाख रुपए। अब हमें किसी से चेक मिला बीस लाख रुपए का और वो चेक हमने बैंक में जमा कर दिया। देखिए बीस लाख का चेक बैंक में जमा किया, पहले बैंक अपने आठ लाख रुपए कवर कर लेगा Overdraft के, और हमारा बैंक में अब पॉजिटिव बैलेंस कितना हो जाएगा, बारह लाख। देखिए अब हमारा Overdraft कैंसिल हो गया और बैंक में पॉजिटिव बैलेंस हो गया ट्वेल्व लाख रुपीस।
तो ये Bank Overdraft मैंने इतना जो समझाया, ये आपके एग्जाम में 1 मार्क और थ्री मार्क, थ्री मार्क्स में क्वेश्चन आ सकता है। जब 1 मार्क में आ जाए तो आपने सिंपली लिखना है Bank Overdraft क्या है, it is the excess amount withdrawn by business to meet their short term requirement. ये Bank Overdraft है, यानी बैंक से इतना एक्स्ट्रा पैसा निकाला है। अगर 3 मार्क्स में आ जाए तो आप थोड़ी सी इसकी डिटेल दे सकते हो कि ये फैसिलिटी है लिंक्ड विद करंट अकाउंट जो बिजनेसेस को मिलती है, and this facility is used to pay off the liabilities, to pay off the debts, to make payments in addition to the balance available in their account. आप इस तरह का एग्जाम्पल भी ले सकते हो कि bank balance 2 lakh, payment done 10 lakh, overdraft amounting to rupees 8 lakh. यानी जो Bank Overdraft है ये एक ऐसी फैसिलिटी है जो बिना पैसा हुए भी हम लोगों की, अपने सप्लायर्स की, क्रेडिटर्स की टाइम पर पेमेंट कर सकते हैं और हमारे बिजनेस का काम अनइंटरप्टेड, बिना रुकावट के चलता रहता है। And it is a liability, short term liability. तो उम्मीद है दोस्तों बैंक ड्राफ्ट Overdraft का ये छोटा सा कंसेप्ट आपको पूरी तरह से क्लियर हुआ होगा। वीडियो अच्छा लगे तो फटाफट लाइक करें, अपने फ्रेंड्स, अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करना ना भूलें, और चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो फटाफट सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको बिजनेस स्टडीज, अकाउंट्स और इकोनॉमिक्स के नॉलेजेबल और अच्छे-अच्छे वीडियो मिलें, ताकि 90% ही नहीं आप 100% मार्क्स लें। I guarantee this. All the best.